इस एपिसोड में दोस्तों बात करने वाले हैं apollo tyres लिमिटेड के बारे में एंड 280 290 के लेवल से हम लोग यहाँ पे स्टॉक के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं कि ये जो जोन है इसके बाद स्टॉक में अच्छे ब्रेकआउट्स आएँगे। सबसे पहले आप एक चीज़ देखिए चार्ट्स पे कि स्टॉक जो है जब से स्टॉक में रिवर्सल आया था, ट्रेंड ब्रेक हुआ था स्टॉक का इस लेवल से 75 रुपीज़ के लेवल से आफ्टर 2019 कोविड में डेफिनेटली थोड़ी सी प्रॉब्लम देखने को मिली, बट स्टॉक जो है अप ट्रेंड के अंदर ही है। एंड अगर आप इस कंपनी के फाइनेंशियल्स देखेंगे जो अभी हम आपके साथ में डिस्कस करेंगे, वो आप देखेंगे तो बहुत ही तेज़ी से ग्रो हुए हैं। एक प्रॉब्लम क्या रहती है, स्टॉक जो है स्लो मूवर है कंपैरेटिवली थोड़ा सा, बट अगर आप इस लेवल से कंसिडर करेंगे तो स्टॉक ने एक अच्छा रिटर्न थ्री थर्टी परसेंट का return with in twelve hundred days बनाकर दिया, ऑलमोस्ट साढ़े तीन चार साल के अंदर तीन सौ परसेंट का रिटर्न बनाकर दिया, तो विच इज़ क्वाइट गुड। तो यहाँ पे कंपनी फाइनेंशियली तो डेफिनेटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो ये फैक्टर मुझे यहाँ पे लगता है आपको स्ट्रांगली समझना चाहिए। सेल्स की बात करें, सेल्स ग्रोथ अच्छी है इस कंपनी के अंदर। एंड देखें टायर्स एक ऐसी चीज़ है जो ऑलमोस्ट हमेशा डिमांड में रहेगा, रिप्लेसमेंट हाल फिलहाल तो कुछ भी नहीं है, सेल्स ग्रोथ टेन परसेंट है। प्रॉब्लम क्या है इंडस्ट्री के अंदर, जो एक तो देखो आपको सबसे पहले ये समझना है कि हाई कॉन्सेंट्रेशन मार्केट है, मतलब कुछ फ्यू प्लेयर्स हैं जो मार्केट को डोमिनेट करते हैं, तो वो एक फैक्टर मुझे लगता है समझना ज़रूरी है, क्योंकि जितनी कंपनी पुरानी और बड़ी होती है वो उतना ज़्यादा स्टेक बना के बैठी हुई होती है, और वहाँ पे जो है मुझे लगता है उनसे स्टेक लेना वो थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली चीज़ होती है, वो एक फैक्टर समझना चाहिए यहाँ पे। बाकी अगर आप शेयर होल्डिंग देखेंगे, एफ आई एस के पास में twenty two point three five percent है, स्टेक थोड़ा सा कट करा है, डी आई एस ने स्टेक थोड़ा सा ऐड करा है, एंड पब्लिक के पास में स्टेक कम हुआ है। लास्ट डिविडेंड की अपडेट लेते हैं एक बार एंड देखते हैं लास्ट डिविडेंड कब दिया था कंपनी ने। और सोलह जून 2022 को तीन रुपये पच्चीस पैसे का डिविडेंड देखने को मिला था। अभी हमें लगता है देखिए इस कंपनी के अंदर ग्रो करने के लिए बहुत सारी पोटेंशियल है डेफिनेटली, एंड मार्केट के अंदर भी फर्दर ब्रेकआउट्स जैसे आते हैं हमें लगता है स्टॉक उस लेवल के साथ में ग्रो करेगा। तो यहाँ से कुछ टारगेट्स डिस्कस कर लेते हैं अगर आप फर्दर स्टॉक में पोजीशन बनाना चाह रहे हैं, क्योंकि हम लोग तो काफ़ी प्रीवियस लेवल्स हैं, अभी हम लोग नए लेवल्स पर ऐड नहीं कर रहे हैं स्टॉक को। देखें यहाँ पे एक लेवल जो है स्टॉक में रेजिस्टेंस लेवल रहेगा 382 के जोन का, एंड डाउन साइड जो रहेगा स्टॉक में वो है 362। तो यहाँ पे अगर आप पोजीशन बना रहे हैं 362 की जो रेंज है वो आपका स्टॉप लॉस लेवल कंसिडर कर सकते हैं। ये जो जोन है अप्रॉक्सीमेटली 25% का जोन था। नेक्स्ट जो जोन है हम साढ़े बारह परसेंट के जोन लेंगे एंड उसके बाद हम ट्रेल कर सकते हैं। तो पहला target चार सौ तीस रुपये के आसपास रहेगा। अब आपको एक फैक्टर ये समझना है कि यहाँ पे एक चार सौ रुपये की जो फिगर आएगी वो साइकोलॉजिकल फिगर है, वहाँ पे आपको थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है एंड वो स्टॉक का ए टी एच भी हो सकता है अगर if I am not wrong, एक बार देख लेते हैं।
हाँ जी दोस्तों, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वो स्टॉक का एटीएच भी रहेगा, तो वो भी एक फैक्टर मुझे लगता है यहाँ पे समझना चाहिए स्टॉक के लिए। एंड, uh, जैसे जैसे स्टॉक यहाँ से ऊपर जाता है तो हर एक लेवल पे आपको छोटी मोटी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी and we'll keep you posted with this stock. उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। कोई भी डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।